तो अब तक के हम लोग ने current से related chapter पढ़े, magnetism से related chapter पढ़े और current और magnetism के combination पढ़ा है, हमने क्या पढ़ा है, current and magnetism के combination जिसमें काफी दारी बाते हुई है, कि यार current से magnetic field बनती है, magnetic field से current बनता है ठीक है, induced current है, self induction है, mutual induction है, यह काफी दारी combination पढ़ने के बाद सब में डायरेक्शन की कहानी है है ना डायरेक्शन है कि करेंट के विए से इधर माइटनिक फिल बनेगी माइटनिक फिल करेंगी तो इससे क्या होता माल्यूम है कि अल्याग तो चीजें हम लोग ने पढ़ लोई लेकिन जब एक साथ question paper में आता है ने तो बच्चे सब्सक्राइब करेंगे तो इस लेक्चर में हम लोग चीजों को सॉट आउट करेंगे कि यहार इक ही पेज में लाके रख देते हैं यार कि इसकी वज़ा से यह में प्रण करांगे करेंगे और एक ही पेज में पिक्चर में को समझ लेंगे तो टेंशन दूर हो जाएगा ऐसे क्या हो रहा है अलग तो पढ़ा है हमने जो चैप पर स्टार्ट कर रहे हो अपना एक नया रूल डार्शन करेंगे का तो हमने क्या करते हैं एक पेज में आके रख देंगे तो चीजे ज्यादा अच्छी तरीके सॉट आउड हो जाएंगी और समझने के लिए काफी क्लारिफिकेशन मिले आएगा तो करेंडरःण से डेपल हमने दो चैटर पढ़ें एक तो मोविंग चरजे डें डिमेग्नेटिसं जोगी के अंदर दो पार्थ में चैटर अगर मैकनेटिसम पढ़ा है हम लोग ने फिर बात में पढ़ा एलेटिर मैकनेटिक इंदेक्षङन यह दो चैप्टर में बात में वाढ़ने के कॉम्ईनेशन की मिली भगत की है ना combination की तो यहाँ पर देखो जो हमने यह chapter पढ़ा था moving charges and magnetism इसमें क्या पढ़ा था बताओ moving charges charge अगर move हो रहा है अगर कोई current आ रहा है moving charges मतलब यहीं वाना कोई current आ रहा है कोई current flow कर रहा है तो उसकी वज़े से क्या बन रहा है magnetic field बन रहा है तो इस इस है garment क्या पढ़ा current की वज़ा से क्या बना? magnetic field बना I for current Before magnetic field और Moto Q in PMI में हमने पढ़ा EMIM में हमने पढ़ा EMIM में पढ़ा की magnetic field की वज़ा से current पैदा हो रहा है करण बन रहा है magnetic field की वज़ा से यह do concept एक तुस्री को wise versa ठीक है और EPI में फिर startup जैसी क्या क्या तो यह से current बन रहा है मतलब इसको नाम देंगे, हम लोग इंडियूस current, क्या बोलेंगे, दोगो, इंडियूस current, अगर हम EMI के दो पाड़ करने, कि magnetic field की वज़य से क्या बन रहा है, इंडियूस EMF या induced current, बोल लो, या induced EMF, जो कहना हो, कहलो, क्योंकि current है, इंडियूस current, यहनि magnetic field से, magnetic field से जो current बना, magnetic field की वज़य से current flow हुआ, ठीक है, flux की वज़य से, magnetic field से flux, और उसकी वज़य तो current बना, उसी क्या बोलीगे, induced current बोली है, EMI के बाद हो रही है, यह तो moving charges and magnetism के बाद हमने खतम कर दी, moving charges and magnetism में हमने क्या पुला था कि current flow कर रहा है, current flows के अपने चारों तरह magnetic field बना, ठीक है, यह अलग बात है, लेकि EMI में दो-तिन concept है, बच्चे तोले से confused हो या आते हैं, induced ही में, फिर self induction, self induced, यह क्या होता है, तो सुनो, अगर इमाही में बात करें, कि magnetic field की वज़ा से current बन रहा है, तो उसे बोलेंगे induced current, तो self induced क्या होता है, self induced यह होता है, हमने main current बाहर से लाके दिया, बाहर से current लेकर रहा है, ठीक है न, current flow कर रहा है, और current flow से क्या बनता है, magnetic field, है न, यह magnetic field, और magnetic field से current, तो जो हम बाहर से external, बाहर से current लेकर आए, हमने बाहर से current दिया, किसी conductor में किसी wire में उसकी वज़य से magnetic field जो बनी है और फिर उस magnetic field की वज़य से current बनना है उस magnetic field की वज़य से current बनना है तो उसे क्या बोलेंगे self induction जै self induced current self induced current अब बास समझ में आई हैं यह है picture बच्चे कन्फिस होते हैं induced current self induced तो सुरू जश्ट एक magnet है power magnet कोई magnet है उसकी वज़य से current बनने raw magnet है जो बाई यह चरह हमें बिला है ठीक है ना उस magnet से हम क्या कर रहे हैं वह magnet की field है चालो तरब उस magnetic field की वज़य से हमें क्या मिल रहा है current मिल रहा है ठीक है तो इतने पार्ट को just magnet से हमने start किया current में खतम किया इतने पार्ट को हम मोनेंगे induced current induced current लेकिन लेकिन अगर कुछ ऐसा हो रहा है हमारे घर में current वायर हर जगा ही current दौरता ही है current flow कर रहा है current की वीक वेकिन के बनेगे क्या बनेगी वापस current हमने और इतना इस सफरक है यहाँ पर में आ रहें बैसे के स्टो्री ठाट कर रहें। यहाँ पर्व्यारन के हाय से स्टार्ट कर रहें। यहाँ पर कहानी बाहर से खिंप500 कर रहें। क्या मारेले लाप डश्य पाने के लिए क्या आइक है इसे पटुरल Κ्राओं के रूपानायों निसार इंचर ने में दिआ है थी अबारे में गज़तें यह तो आुज करेंट बन रहा है यहीं से बन रहे है उसकी वज़ाव करेंट ही है वह यह अलग बात है लेकिन हमारे डारिशन यानिग करने पता करना है कि यहार करेंट कर रहा है तो बताओ मैंटिक field है यहाँ पर बताओ current कहाँ flow हुआ तो यह देखेंगे यह दो concept से हम लोग क्या देखेंगे direction पता करेंगे एक बार किसका direction पता करेंगे magnetic field का और एक बार किसका direction पता करेंगे electric current flow का current कहाँ flow होगा current की वज़े से magnetic field का direction magnetic field की वज़े से current का कहानी समझ गया पूरी श्टोरी यह पूरी स्टॉरी थी यह दो चैप्टर को मिलाकर सो यह है आपके डार्रिक्षन की कहानी, बहुत इसी है, साथे चेज़े कलारिफाई हो जाएंगे आज, सारी चेज़े आज कलारिफाई हो जाएंगी, देखो, हम ने क्या कहा था, करन्ड से मेंगनेटिक फील्ड बन रही हैं, और दूसरे पार्ट में, ने एम अमें में मेंग ठम्हेशा Content के लिए हमेशा the current के लिए ओकर वे इंशायli में क्या होगा इंसाइड होगी इनधिक फीड और देज साइड अउटल को या लिए ओके यह अगर कोई लूप है आफम इसे लिया और अंदर अंदर यह करो तो उके इंसाइट इंसाइट के लिए क्रॉस बनाओ गाया- आउटसाइट के-लिये डॉट्च बनाओगी यह पुरे गव है किटना आसान था यह नरे ना राइट है को आदी लेना एंडान फोल्ट है और फिजिक्स अधिय्छ Q 2B clockwise isc inside दो गों मैगनिनिक फील यह इनसाइड है इंसाइड है तो इंसाइड का मतलब सौ्थ बदब शौ पोल होगी है और यह आप हो जिर्स तो ॉलेज़े ना फिर ông एक तरह ऎाध रखो हैं ना फे हाँ सर इते क्लॉक प्यत्थ ही हो रहा है आगर कोई रूप है सर इसे स्ट्रेट वायर नहीं है कोई क्या है लूप में वह घा नहीं है अब भी बता है मैं इन्साइट guaranteed वाइट से मतलब यह साइड से मतलब यह है अब यह पर नूब में ऐसे मतलो मैं एक स्याइड लो ऊपर की तरफ और fidelity की तरफ लोग तो यह वादर हो जाएगा सओ्ट और इसके पीछे साइड देखो ओने व जाएगाय का दॉन यह फिर्माएं सवल मैं सब्सुर्वा कि explored अगर यह इस तरह current है ऐसे current है तो यह inside में इसाइड में इसाइड साउथ पोल हो गिया और इधर से देखोगा तो नौर्थ पोल हो जाएगा क्योंकि फिर वह anti-kloak पर उधर से दिखाई देगा चलो चाथर यह तो अच्छी तरीकिए समझ में आ गिया करेंगे फिल कानी बहुत अच्छा समझ में आई सरह में चलो तो में इसे current में आते हैं तो मैंनिक फिल से current का मसलब क्या पता है तो मैंने पता हो इस प्रक्राइब यह कॉंसेट समझ में आगी दोनों आप कौँता है एंड्योज करें इंड्यاز कर लेड्यार करें कि श्रसे पते हो तो यह हमने क्या ऑफा देको αυτे इंड्यार यह खार Zion यह तो तो कैसी करने फिंगर किसा परिवें लेकर ना है कर लेकर कर लेकर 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 लिए इंसाइड है और इसमयर थम कहा जाए निशे इति रभ जाएगा तो करेंना डांगर दाउल यह जोगा अगर कोई लूप है यह यह तो बात में पसा चला है यहां पर राइट है यहां लेकिन इसके रावा भी तुम्हें मालूम है क्या आइसी इनसाइड है तो सौथ पूल बनना ची अलगवाइज लेकिन इंड्यूस में आपूजिट induce में opposite रखना है क्योंकि वो oppose करता है जो current induce होता है यह में oppose करता है यानि कि अगर inside magnetic field है inside है बनना चाहिए south pole लेकिन बनेगा कौन सा induce में north pole induce में यह वाला rule इसके लिए है यह वाला rule किसके लिए इसके लिए है कब जब current से magnetic field है अगर magnetic field से current है तो opposite लेना है तो अगर inside magnetic field है तो यहाँ कौन सा बन जाएगा north pole north pole का मतलब anti-clockwise anti-clockwise ऐसे की ऐसे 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 बनेगा न anti-clockwise इसलिए इस तरह anti-clockwise ना जाएगा अब आई बस समयों चाहो तुम इधर का सोचो और induced में opposite concept मार दो अईसे भी कर सकते हो इसे सोचो दो कि यार inside में inside का मतलब south pole south pole मतलब clockwise clockwise है लेकिन यहाँ पर अगर induced current है magnetic field inside है वहने north pole बनेगा north pole मतलब anti-clockwise दोड़ेगा ऐसे भी मतलब अगर यह बिना यास किये भी ऐसे भी समझ सकते हो ठीक है? मेरे बहुत अच्छरे के लिए रोगे है अब देखो current की वज़े तो magnetic field बनेगा यह बात थी? यार magnetic field बन रही यानि कुछ force भी अब आएगा force भी entry आगे यानि current magnetic field में अगर force भी आजाए current magnetic field में force भी आजाए ठीक है? यह तीसरा और आखरी concept है अब फोर्स आ गिया इसके लिए हम क्या rule यूज़ करेंगे? right hand palm rule यह तीसरा है पहले वाले से दूसरा अपने आप पता चला जा रहा है IEC है IEC का उल्टा मार लेना induced current में IEC के लिए उल्टा मार लेना ठीक है और यह जो है यह अलग concept की current magnetic field है और force भी आर उसके लिए right hand palm rule लगाओगे तुमारी जो fingers रहेंगी fingers तो भाई दखो thumb हमेशा current यहाँ पर भाई है thumb current finger magnetic field अब की बार palm क्या हो जाएगा? force हो जाएगा बस तीनों में यार एक ही तरीके यहाँ पर यह थम का मदलब current यहाँ पर यह थम का मदलब current यहाँ पर finger के मदलब magnetic field यहाँ पर finger के लिए magnetic field palm rule में भी current magnetic field और force पाम जाएगा अब देखो जैसे यह inside एक यह दिया हुआ है क्या? magnetic field ठीक है ना? यह तुमारा अब बताने कि कोई conductor है कोई wire है या कोई चार्ज अंदर गया magnetic field के अंदर गया इस तरह ऐसे गया तो बताओ इस पर फोर्स कहा लगेगा देखो क्या करना है? magnetic field के तरह finger है finger है thumb कहा रखना है? current के तरफ जो चार्ज यह चार्ज है thumb इधर इधर के इधर? सर इधर क्योंकि सर यह arrow दी हुई है यह ऐसे गया अब palm किस तरफ आया? palm इधर आया? force इधर हो गया इस तरफ हो गया यह हो गया force नीचे की तरफ अगर कोई positive charge है तो अगर negative है तो negative के मतलब current ऐसे नहीं होगा negative अगर electron है यह याद रखना अगर कोई negative मनदब electron है अगर कोई electron का मतलब अगर electron ऐसे जा रहा है तो current को ऐसे समझना है उल्टा अगर electron ऐसे जा रहा है sorry मैंने क्या बता दिया था? शायद मैंने गलत बता दिया मैंने left hand use कर ले very very sorry हमें right hand use करना right hand use करना तो मैं इसके लिए बता आ रहा था ठीक है देखो यह गया तुम्हारा क्या charge positive charge ऐसे गया मैंने magic field पहले magic field के finger करो magic field अंदर की मैंने ऐसे finger की और यह गया मेरा thumb कहा है current के लिए है Q के लिए हम पाम मेरा कहा है ऊपर ऊपर की तरफ होगा not इस तरफ plus Q के लिए force ऊपर की तरफ होगा ठीक है ना right hand use करना है right hand okay अब अगर कोई electron है electron अंदर जा रहा है तो मतलब क्या समझा current इधर जा रहा है अगर electron के direction ऐसे है current क्या समझा इधर है current हाँ यह set हुआ right hand लिया current के लिए finger inside finger है मेरी inside यह thumb back current इधर और palm के तरह इधर आया नीचे इतरफ तो इसके लिए negative के लिए force नीचे इतरफ लग जाएगा clear है यार पूरा concept ही clear है sir पूरा concept clear है कितना easy था चीज़े चीज़े कितनी easy थी तो इसको समझना है इसी का उल्टा इसको समझ लेना और यह यही दोनों से मिलकर एक palm rule लगा देना force palm फिले force बाकी thumb के लिए current ही रहेगा finger के लिए रहेगा समझ गे ना कितना आसान सी चीज़े थी तो इस तीन concept में direction तुमें पूछा जाएगा याद रखना यह वाला इसका ultra यह मारना induced current है तो यहाँ जो concept लगा रहे हो कि यार clockwise inside है तो clockwise south pole है तो इसमें अगर inside है इसमें अगर inside है तो मैगनिक फिल outside की तरफ आएंगी वहले नॉर्थ pole हो जाएगा और anti clockwise हो जाएगा अगर मैगनिक फिल inside है पहले से ही inside दी गई है तो inside के south मत लेंगा इंग्रीस करेंट के लिए क्या लिए ना north ultra ले लिए इसी का ultra इसमें मार देने इंग्रीस करेंट इसमें इतनी से बात थी ठीक तो formula revision कर लेते हैं तेजी से okay फिर हम ले चैप्टर start कर देंगे मतलब ने मेरेकल start कर देंगे so EMI Electromagnetic Induction के formula देखो magnetic flux कितनी एक loop में किसी कोई conductor के loop में कितनी magnetic field गुदर रही है the magnetic flux का formula अभी इंट वे और इसका डॉट पड़ा घट आएंगे तो cos theta लग जाएगा area vector से area vector से magnetic lines magnetic field कितनी parallel है कितनी जादा अगर parallel ही है maximum flux मिलेगा यह concept मिले पूरा बताया हुआ सर्फेस से 90 degree टकर मार रहा है लेकिन हमें 90 degree surface से नहीं देखाया आता है हम लोग किसे देखते हैं surface के vector vector 90 degree से आता है यह surface एकवाइगा यह vector तुमारा area vector अब flux ऐसे जाएग होता है नमदा नहीं flux ऐसे जाएगा पानी दुम भर ग्लास ते ओडा के बारिश का पानी बर रहा है तुमने ग्लास ते ओडा किया तो पानी अद्धी भर रहे है पूरा यह पला से एरिया पानी के देना पड़ा है तो ग्लास के surface से वेक्टर ऐसे निकाले गए और बारिश की बूंदे भी ऐसे बिल्कुल होगे पारलेल में मदब कॉस दिरो डिख रहे थी तो कॉस दिरो के वेड़ी मैंसमा उतिकुल मिला के flux के रहे भी है कॉस दिरो चप्टर रिदम जाएंगे हम आपको सिर्फ फॉर्मेलर रिवाइस करा रहा है चाफ सी वेवर रोती है जाइट लाका इंड टेसला इंड न्युतर स्कॉइर स्कॉईर स्कॉइर है ठीक है कि नेस्ट तो तो ने से मोशानिमे मोशानिक उसे कोई अपने कंडेक्टर लीया और एक मैंगनेटिक फील में ये चेटर किस के बारे में हैं magnetic field, current बनेए के बारए है, का हम धी कहानी हो रही है, हमने पहले फ्लक्स का फ्मला क्यों नहीं है, छा मख्लक्स से ही तो क्यों लिया पनेों है फ्लक्स से ही तो क्या बनने बारे है, current बनन कर सै ठीक है मैंनेख कहानी थे हई है, буде मानेटिक फील भुट शार्यिड से अश्य तो इसके दोनों लेंड में क्या हो जाएगा इमें इंड्यूस हो जाएगा ठीक है और यह में बहुता है बी ल्वी डी मैंग्नेटिक फिल एल लेंड ऑफ दी कंड्डक्टर वी कितनी वेलोसिटी से आप चेंज करो इसे तरटटटटटटटटटटटटटटटटटटटट अगर कोई भी दो पैडल हो गई तो एमेज जिरू आजाए दो भी पैडले मसले इसे तुमारा ठीक है और मैंग्नेटिक फिल अंदर है ऐसे है तो यह अगर तुमने ऐसे लग दिया तो जिरू हो जाएगा ठीक है ना तो कोई भी दो अगर पैडलल हो गए तो वेलोसिटी अब लोग कर रहे हैं अब लोग कर रहे हैं कंड़क्टर ऐसे हैं मैंगी फिल ऐसे हैं मैंगी फिल ऐसे हैं कंड़क्टर ऐसे हैं वेलोसिटी ऐसे हैं तीनों ही आपस में क्या है परपंडिकुलर है तो कोई भी दो भी अगर पैडलल हो गए मतलब जिरू हो जाए कोई भी में कोई भी एक दूसरे के पैरलल हो गए तो एमेंफ जीरो आ जाएगा इसका मतलब यह नहीं कि कोई भी दो पर्पंडी कोड़रों का इसे मत कर लो कि जैसे यह तुम्हारी वेलोसिटी है मैंगनिक फिल अंदर है वेलोसिटी ऐसे तो वेलोसिटी भी अगर तुम्हें ऐसे कर वेलोसिटी छोटा भी है वेलोसिटी तो बील्वी किसका रोल प्ले कर रहा है इसका वोल्टे में आप़ा यह टो आप करन का फोर्मूला तो वी जगह मतलब ईंदभी हुक कि एम इस Civी में गोल ś propor nggak तो अगर एम का याद तो अब यह तो अपन नीक में और यह चैयंने को यह को ढईब हों ओगर कोई अगर को ऑल कि यहां पर एक और कॉंसेट देख लो अब देखो आप एसे रोड कॉन कईसे कर रहे थे वह जो कंड़क्टर था उसको मोशन इमें बोलते हैं अईसे देखर रहे हैं तो इंडिय से में फो रहा था अगर मैंने फिल इंसाइड है कटम कटम लगा हुआ है कटम देखर इंसाइ कि देखर फिल्ड हों है अंदर मागनेटिक फिल्ड है तब फॉर्मॉला क्या लेंगे जो इसके लिए क्या था बी यल वी था इंडिय में पिक्ते ल था बी एलवी था अब फॉर्मॉला क्या लेंगे अगर सर्कुलर मोशन करा रहे है किया कर要 He- dubious बेल स्कुयर इंटू ल स्टेल इस्वार ओनेगा हाफ ले पालेगा चारेना पड़ा तो यह हो जाए कि इंडिव सहे किस चीज़ के लिए इसे आज है कि नहीं था ऐसे नहीं, तो इक हो अजो कि पाले अजिक रोलेरो वोना चाहिए अजो उपर आगी बस समझने है और करन्ट क्या होगा करन्ट भाई इसके निचे क्या डाल दोगे आल डाल दोगे तो करन्ट हो जाएगा इंड्यूस करन्ट आ जाएगा करेक्ट इस सारे फॉर्मिलेर नूर्ट करते रहना है आप लोगो ही तो क्या बीर इसकाइर ओमेगा मितलब वोल्टेज फॉर्मूला क्या लोग आई के लिए वहीं रोटेशन के रोटेशन ऑवर बैल वी बैयार वी क्लिका राल दोगे हाफ बील इसकार ओमेगा आई के लिए डिवाईड बेर रेसिश्टिंच कर दो यह फॉर्मूला आजाए के सामने उसका डाइग्राम होना जरूरी है क्योंकि ये खेल जा रही चैप्टर हुआ इसे ही है बिना डाइग्राम के तो कर नहीं पाओगे कौन दी कहानी कैसे है तो फॉर्मला याद करोगे तो इसके लिए डाइग्राम बना जाने अब अगर कोई कंड़क्टिंग अभी तक कंड़क्टिंग किसकी बाद हो रही थी एक पतला वायर की बाद हो रही थी अब हम उस वायर को हमने क्या बना दिया क्या बना दिया क्या बना दिया क्या बना दिया क्या और एक मैग्री फिलो लाके उस क्या क्या को रहे है इसे तेजी से तेजी से जब इसे घुमायें गे तब ये-मैफ क्या बनेगा तब इसमेफ पनेगा एफ एमेगा ऐफ फोट यह कितनी आंगुलर वेड सिटी है साइन ओमेगा टी से साइन का जो यह है तो N मतलब सर, N मतलब number of tons of this coil, N मतलब number of tons, B मतलब magnetically, A area of this coil, तो यह आएगा, यह क्या है, अगर इसको maximum हमें करना है, maximum, तो sin omega t अगर तुमारा क्या है, 90 degree है, 90 degree मतलब 1 हो जाएगा, तो जो coil तुमने रखा हुआ है, वो बिल्कुल 90 degree से रखा हुआ है, जो गुमा रहे हो, वो समझगे ना, मतलब यह एकसे है, जब इससे होगी, तो कैसे घुमी को इसे, बिल्कुल इससे घुमेगा, अगर एकसे रखा है, तो यह ऐसे घुमने लगेगा, है ना, तो maximum के लिए sin omega t 90 degree हो जाएगा, वो 1 की value हो जाएगा, तो E not, E maximum कितना हो जाएगा, Nb omega हो जाएगा, sin omega अगर 0 degree हो जाएगा, जोचन हो, दिनका लगेगा, और झ Gir ''Dog interpreter हो जाएगा, कैसे घुम छाए, तो कॉँदी है, तो मिने कॉइल को ऐसे खड़ा खड़ा एल लिए, ऐसे मिल कुल खड़ा वा,müş primeiro पहले तूम यह मैगरिक्री फील्ड अंदर मैगरिक फील्ड है कटम काटी बनी वी हां गॉइल को आई से गुमा रहा है है क्या मिल रहा है इंगें अगा ने अगर को तूम ऐसे गुमा रहा है देखलो यह एक्सिस को आइसे नहीं तोड़ा से आईसे करके वैसे आ जायेगा द कि यहीं तो नहीं मस्त आ रहा है ध्या थो अगर नोग अगर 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 गुवारें आएक न जा जा जाए इसे नियुक्त घुमाने मीं जो चारो तरफ अब अभब ऑचेंज और करड़ होने लिए मैं तो यह जो आए-क ठीक है तर्छनी बिद्धा दुला रिदायों और अब आ तो अब बड़े बसें आहेगा अधिसे लिए सीवह सबस्दों Galar कर जाएगा यह होगा, NbA, Sin Omega T, और in dueuse a.mf, induces current को Divided by R, maximum, nba, Sin界 C و 주ушка M nu 말고 sin consent Consacry V by R, i to v by r, ठीक है ठीक है ठीक है, सर ठीक है। लुखो कितनी चीजह पढ़ ली को कितनी चीजह पढ़ ली 節, ठीक है, feels यह तो फ्लक्स है ना बीट्व है ठीक है अब देखो यह एक रॉड की वज़ा से जो रॉड ऐसे घुमाया तब हमें इंडियो से इमिफ क्या मिला यह बीलवी मिला था जब हमने एक क्वाइल को अभी बताया और एक दूसरा बताया था मैंने क्या अगर मैं ऐसे घुमा रहा ह अब मैं क्या कर रहा हूँ अब एक पूरा मैंने दो रॉड वाली कहानी होगी एक बर जो रॉड से मतलब क्या भाई तो के लैंग्वेज मेरी पकड़ना था टेक्निकल देखो है रॉड को यह वही वायर को मैंने इसे घुमाया था तो बीलवी मिला था जब रॉड को हम ऐस इसे घुमाया तब क्या मिल रहा है तब N-B-A sin omega t मिल रहा है 90 degrees N-B-A omega मिल जाएगा डिवाइड वायर करते जाओ को तीनों में ही तो तीसरा concept हुआ है एक बर राड ऐसे ऐसे फॉर भी लेगा और एक बर रोटेशन वाला फिर हमने लूप ही बना दिया अपको यह लूप ब अब बना तो अभी तक कि हमने जो फॉर्मिलस पढ़े है वो किस से रिलेक्टर फॉर्मिलस पढ़े है बना अब हम पढ़ रहे है दो टॉपिक और इसमें यह होगा वहां पर यानि की जो मोश्णल यह था उसमें हमने कहानी कहा से श्टार्ट कि थी से मज़रिक फिल्ड है वहां से क्या मिल गया मेम है स्टार्ट करन्थ है करंद्थ मान मैंनिक फिल्ड वांइब यदा Elde cumpl माना लीं वाफस टॉपि करन्थ रंख रहा दा है अब जनग papa करन्ध भी है तो इसके ऑला मागनिक फिल बनने लगी मैं जब बनने लगी तो आप मैंगनी क क्या बनने हैं हमने बाहर से बैटरी करन्थ तो क्या हो रहां हुड वैटरी जो करेंगों बैरी से सब्सक्राइब आए- 220 शे डाइयोल है तो य चले तो इस वाले फॉर्मिले का यूज की हम इसकी कानी क्या है इसका फॉर्मुले क्या है इसका फॉर्मुले देखो पर इसका फॉर्मुले देखो पर इसका फॉर्मुले देखो अभी दक्रिक्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट तो फिर अगर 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 लिए तो यहां माइनस इसलिए क्या होगा इस एक बहुत लॉंग सरिनाइड है तो उसके लिए ल की जो वैल्यू होती है यह कि जो कोफिशन इसकी वैल्यू होती है अगर वैकिन में पढ़ा हुए चेप्टर के रिवीजन में तो यहां रिखता है फिर में एक चार्ट में फिर से बता हुँ मैं एक बार और तो इससे और किल्डर हो जाएगा आपका सो कुल मिलाके हमारे पास एमाई में पांच फॉर्मिले हैं इंडियू सी एमेफ के ठीक है तो अगर कोई एक स्ट्रेट ऐसा राड है कोई एक कंड़क्टर को इस तरह कर रहे हो तब तब तुम्हारा एमेफ क्या बनेगा यह यह ब ल, V, V for velocity, V क्या है, velocity के लिए है, कितनी तेजी से आगे पीछे कर रहे है, FI के flux के value पता है, BA cos theta होता है, Magni field और area cos theta वो होता है FI के value, ठीक है न, flux के value, तो E, B, L, V, किसके लिए हो जाएगा, जिसके लिए हो जाएगा, ठीक है न, और वही रॉट को तुम्हें ऐचे से ना करके, कैसे खुमा रहे हो, ऐसे खुमा रहे हो, तब formula क्या आ जाएगा इंडूस एमेफ को, हाफ, B, L square omega, omega हो लो कितनी तेजी सा रोटेट, circular motion करा रहे हो, कितनी circular motion करा रहे हो, तब यह formula हो जाएगा, फ्लस की वही वैल्यू, B, A, cos theta, ठीक है, तो, यही देखो, अब यही conductor की जो state wire था, इसको हमने गोल कर दिया, ऐसे गोल कर दिया, जब गोल कर दिया, और गोल वैल कैसे गुमा रहे है, ऐसे गुमा रहे है, ऐसे, ऐसे गुमा रहे है, वो लूप को, लूप को, तब हिंडू क्या क्या पढ़ा, induced mf पढ़ रहे है, अगर इसी में induced current चाहिए, तो divide by r, divide by r, divide by r, कर दाना, तो induced current आ जाएगा, ठीक है, क्या आ जाएगा, induced current आ जाएगा, तो इस दो यह हो गया, किसके लिए, induced mf के, अब induced mf के ही, अगर हम self conductors, मुछवल, self inductors, मुछवल inductors के बात कर यह भी inductance ही current है, induced current ही है, लेकि self inductors मतला, अगर हमने current दिया, current से magnetic field बनी, magnetic ठीको, यह कहानी क्या दितीन होगा, magnetic field से current, यहां पर क्या है, बाहर समने कोई current दिया, वायर में, current की वज़ा से क्या बनेगी, magnetic field से current बनी रही है, तो तीनों में देखा, इस concept बोलते है, self inductance, जो इसी का समझ लो एक भाई है, तो तब self inductance induced mf क्या होगा, e is equal to minus l di value, minus i से लगा है, क्योंकि opposing होता है, आपने पड़ा है, पुरा chapter में कि oppose करता है, self inductance, main current को oppose करेंगा, क्या करेंगा, तब formula क्या है, minus l di by dt, अब इसमें जो phi की value होगी, flux की, यह होगी, l into y, what is l, l तुमारा self inductance का coefficient है, l के constant value होती है, depend करता हो, ठीक है, अगर long solenoid है, तब l की value क्या होगी, mu naught n square by a upon l, l की value है, क्योंकि कोई बड़ा सा long solenoid है, तो बिलाके self inductance में, अगर emf निकालना है, तो यह आ जाएगा, मुच्वल inductance मुच्वल दो क्वाईल अगर है, क्या है, दो क्वाईल तब self inductance कैसे बनेगा, अब यहां पर world change करते मुच्वल, है, एक, दो, तीन, चार, पाच, सब में ही, induced current की बाद हो रही है, सब में ही किसकी बाद हो रही है, पुन दोनों के मुद्वाने पैसे जिया है, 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 सब induced, amf पाचो, लेकिन यहां पर नाम change हो गया, इसका होगे, self inductance होगे, मुच्वल inductance मतलब current, magnetic field, तो वापस current, यहां पर गया था, magnetic field, and current है यहां ठीक है, अब मुच्वल मतलब अगर दो coil है, तो इस coil की वज़ा से, इस coil में कितना self inductance हुआ है, उसी को बम से बोली, मुच्वल inductance है, बस इतनी जबाद है, तब formula क्या हो जाएगा, क्या है, मुच्वल inductance का coefficient है, क्या जाएगा, किसका, इसका current, मतलब पहले वाले का current, इसमें current थोड़ी नहीं, इसमें इंड्यूस current है, मैं कहनी क्या है, आयल भी आयल, तो इसमें current दोलाया हमने, इसमें current की वज़य से, इसमें induced current कितना आया, induced EMF कितना हुआ, तो I1 में the current, I1 current 1, मुझा पहले वाल में कितना current है, upon dt, ठीक है, समझे है, तो यह पांच्व पूरी picture हमने सामने लाके रख दिये पूरे chapter की, अब आप तो पूचा मालूम क्या जाएगा, एक तो direction बहुत पूचा जाता है, direction कहानी बहुत अच्छे दम्हें समझा रही है, कि जो हम लोग direction current से magnetic field बन रहा था, जो हम लोग right hand thumb rule लेते हैं, induced के लिए उसी का उल्टा मार दो, उसी का मार दो, उल्टा मार दो, बस वही कहानी है, current के, ठीक आप posing दिखाना है, कि यहार अगर current साउथ पूल होना ची नहीं यहार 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 नॉर्थ पूल बनेगा, ठीक है, ठीक है, ठीक है ना, तो ठीक अब हम लोग नुमेरिकल करेंगे, और फटा फट क्लारिफिकेशन और ज्यादा चेक्टर का हो जाएगा, अब यहां पर देखो, यहां भी सिंगल, इसमें भी एरिया वाली बाती ही नहीं, अब यहां पर देखो, एक यह कॉंसेप्ट है लूप का, अब यह लूप में हम लोग क्या करें, गुमार है लूप को क्या करें, घुमा रहे थो यह फरमिल लगा है, लूप अप आया, यह लूप है, तो लूप को घुमाना मцलब एरिया से लूप को भुमाएंगे तो यह फरमिल लगाएंगे, अब लूप के दो कहानी का हमचे है ждो यह आर यह आ year, एक तुझे कहानी बताई और एक एक कहानी और अगर लूप को घुमा रहे हैं लूप को घुमा रहे हैं तो यह फॉर्मुला लगेगा यह बाला लगेगा अगर लूप को ऐसे करके घुमा रहे हैं लेकि लूप को अगर जैसे ऐसे बाहर ले आ रहे हैं तब फॉर्मुला लग लोप को बाहर ले आ लुप को क्या ले आ रहे हैं अंदर बाहर ले या बाहर रहे से छल्ड घुक में इस तरीके से ेस तरह घुमा रहे है टो यह फार्मूला लगेगा एका और ऐसे बहर लेगा ऐसे तभीये वाला फॉर्मिला लगेगा डीफाइब या फिर बहर लेगा तो भी यही फॉर्मिल मैं भी फिल आगे पीछे कर रहे हैं इसको आइसी रखका और मैं भी फिल आगे पीछे कर रहे हैं तभी यही फॉर्मूला लगेगा समझें? समझें रहे हैं?